सभी जन को राम राम जी, मैं हूं Megha Mishra और आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel CBSE updates में, जहां मैं आपके लिए लेकर आती हूं हर रोज़ नया अपडेट जो कि सीबीएसई से रिलेटेड होता है या फिर कोई भी एजुकेशन से रिलेटेड टॉपिक के लिए भी आप मेरे चैनल को प्रेफर कर सकते हैं। सीबीएसई से जुड़ी कोई भी टीचर्स ट्रेनिंग हो, कोई भी इंटरनेशनल नेशनल लेवल का एग्जामिनेशन हो, कोई भी कंपटीशन हो या फिर हो कोई भी स्कूल रिलेटेड पॉलिसी, मेरे चैनल पर आपको मिलती है सबसे पहले अपडेट। तो चलिए चलते हैं, बढ़ते हैं आज के अपडेट के ऊपर। आज की जो हमारी अपडेट है वो कहती है कि भाई सीबीएसई ने एक नया सर्कुलर जारी कर दिया है। 31 जनवरी 2024 को ही इसको जो है डेट किया गया था और आप देख सकते हैं कि क्या इसकी जो हेडलाइंस हैं, क्या इसका जो सब्जेक्ट है वो क्या है। Participation of CBSE school students and teachers in shadow the scientist programme under STEAM experiential learning programmes for India's youth. तो कुल मिलाकर अगर आप देखना चाहें कि SHADOW THE SCIENTIST Programme जो है वो क्या है और सीबीएसई स्कूल के जो बच्चे हैं उनको ये अपॉर्चुनिटी दी जा रही है, टीचर्स को ये अपॉर्चुनिटी दी जा रही है कि वो इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करें और इंडियाज़ यूथ, मतलब जो यूथ है, जो हमारे बच्चे हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें पार्टिसिपेट करें और पार्टिसिपेट करने के साथ साथ बहुत कुछ सीखें भी। तो चलिए जान लेते हैं कि कैसे आप इसमें एक scientist, shadow the scientist programme में कैसे आप इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, क्या इसका महत्व है, सब कुछ जानेंगे इसी वीडियो के अंदर। In reference to the ministry's letter number ये डेटेड ऑन ये, it is informed, already inform किया गया था that the shadow of scientist programme जो है वो रखने वाले हैं डिपार्टमेंट ऑफ एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स के द्वारा ये पूरा प्रोग्राम होगा। और साथ ही साथ में इसके साथ कौन-कौन जो है इन्वॉल्व होंगे तो वो भी देख लीजिए। University of California observatories, University of California Santa Cruz is a unique opportunity. भाई इतनी सारी जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे डिपार्टमेंट्स हैं जो कि इसके अंदर होने वाले हैं, इसमें इंक्लूड होने वाले हैं। डिपार्टमेंट ऑफ एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स है, यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया ऑब्जर्वेटरीज हैं, university of California Santa Cruz है। तो ये जो सारी है और इन्होंने क्या अपॉर्चुनिटी दी है, किसको दी है, हाई स्कूल के बच्चों को, हाई स्कूल के बच्चों को to experience first hand what it's like to be a scientist. Scientist अगर आप कभी बनना चाहें या जो बच्चे इसमें इंटरेस्टेड हैं तो कैसा लगेगा जब वो पहली बार साइंटिस्ट बनेंगे, उसका एक छोटा सा शॉर्ट एक्सपीरियंस एक तरीके से ये प्रोग्राम आपके बच्चों को देगा। बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल प्रोग्राम है। मुझे तो लगता है कि सारे स्कूल्स को इसमें पार्टिसिपेट ज़रूर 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 करना चाहिए, सीबीएसई स्कूल्स को। Participants get the chance to shadow a scientist और रिसर्चर। कहीं ना कहीं पार्टिसिपेंट्स को, जो बच्चे हैं उनको ये मौका मिलता है कि वो एक, एक परछाई के रूप में एक फॉलो कर सकें साइंटिस्ट या फिर रिसर्चर की, ऑब्जर्विंग their work, observe कर सकते हैं, क्वेश्चंस उसमें से पूछ सकते हैं, gaining insights into the world of scientific research. Result साइंटिफिक रिसर्च का जो बेस है या वो किस तरीके के टूल्स यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, तो कहीं ना कहीं इस बेसिक जानकारी आपको इसके बारे में इस प्रोग्राम के अंदर मिलने वाली है। Faculty of astronomy and astrophysics जो है वो इसमें इंक्लूड होंगे, यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया ऑब्जर्वेटरीज इसमें इंक्लूड होंगे और सांता क्रूज के भी university of California Santa Cruz भी इसमें इंक्लूड की जाएगी। और साथ ही साथ में उनकी जो पूरी रिसर्च टीम है उन्होंने मिलके ये एस टी एस प्रोग्राम को, SHADOW THE SCIENTIST Programme को एडमिनिस्टर किया है। और साथ ही साथ में ये पहले भी करते थे बट कोविड नाइन्टीन के बाद में उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, ऑनलाइन इस प्रोग्राम को करना शुरू कर दिया और ये उसी चीज़ का एक और फेज़ है। चलिए अब चलते हैं कि आपको करना क्या होगा कोविड नाइन्टीन में, जिसमें उन्होंने स्टार्ट किया। कोविड नाइन्टीन में उन्होंने क्या करना स्टार्ट किया, group of students और and educators to virtually join their observing nights on telescopes. जहाँ भी वो ऑब्जर्व करते हैं नाइट्स को, टेलीस्कोप्स को कैसे यूज़ करते हैं, कैसे उनका पूरा जो लैब्स है वो सब दिखता है, तो ये ऑब्जर्वेटरी उनकी कैसी दिखती है, सुब्रो लिक ऑब्जर्वेशन एंड शेन, ये सारी टेक्नोलॉजीज़, ये सारी जगहों को कहीं ना कहीं आप वर्चुअली इनको विजिट कर सकते हैं, इनको एक्सपीरियंस कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर ये जो प्रोग्राम है ये पूरा इसी के बारे में कि साइंटिस्ट बनने का एक शॉर्ट एक्सपीरियंस आपके बच्चों को मिलेगा। तो मेरे ख्याल से तो बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है। चलिए आगे देख लेते हैं कि क्या-क्या आपको इसमें बेनिफिट्स होने वाले हैं। Sessions have been exciting for students and educators. Student और एजुकेटर्स दोनों ही इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। Connect with actual scientist and engineers, और आपका जो सेशन लेंगे वो रियल साइंटिस्ट और इंजीनियर्स होंगे जो कि वो अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोसेसेस को बताएँगे, आपके पैशंस को जानेंगे, ये सब कुछ आपको चीज़ें करने को यहाँ पर मिलेंगी। चलिए अब आगे देख लेते हैं कुछ और डिटेल्स इसी के बारे में कि University of California had extended an opportunity for students of age fifteen to seventeen. इस एज के जो बच्चे हैं, फिफ्टीन से सेवनटीन के जो बच्चे हैं, मतलब नाइन टेंथ आप जो क्लास है वो मान सकते हैं, नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ की जो क्लासेस हैं, ये जो क्लासेस हैं यहाँ पर आप मान सकते हैं। और teachers from one thousand C B S E affiliated school. और अगेन यहाँ पर एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपको यहाँ जान लेनी चाहिए, फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस पर ये पूरा रजिस्ट्रेशन होने जा रहा है। जो स्कूल्स पहले रजिस्टर कर देंगे उनका रजिस्ट्रेशन पक्का हो जाएगा। और इसके लिए मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि बहुत सारी ऐसी सी बी एस ई की पॉलिसीज़ होती हैं जो कि फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस पर, बहुत सारी ट्रेनिंग्स ऐसी ऐसी होती हैं, टीचर्स ट्रेनिंग भी, जो कि फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस पर काम करती हैं। भाई पहले आओ पहले पाओ वाला जो चीज़ है, जो, जो थ्योरी है उस पर काम करती हैं। तो उसके लिए आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, सो that जैसे ही मैं अपडेट डालूँ तुरंत आपको जो है पता चल जाए और आप भी उसके लाभकारी बन जाए, आपको भी उसका लाभ हो सके। वरना बहुत सारी ट्रेनिंग्स ऐसी होती हैं जो कि हो जाती है, टीचर्स को पता भी नहीं चलता है और जब एंड में पता चल रहा होता है तो उनकी जो सीट्स हैं वो फुल हो गई होती हैं। तो आई रिक्वेस्ट कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सो that जैसे ही कोई ना कोई अपडेट आती है सीबीएसई की मैं तुरंत उसको अपलोड करती हूँ और आपकी हेल्प करती हूँ कि आप भी इस first come first basis criteria का हिस्सा जो है वो जल्द से जल्द बन सकें। ठीक है, तो चलिए आप देख लेते हैं participate in creating equity in STEAM. ठीक है, अब फर्स्ट फेज का ये प्रोग्राम है और सबसे बड़ी बात ये सभी स्कूल्स के लिए, सीबीएसई स्कूल्स के लिए ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसको ना तो आपको बच्चों से कुछ लेना है ना तो आपको टीचर्स से कुछ लेना है। This program presents an exceptional opportunity for schools to embrace real time experiential learning. Real time experiential learning को ये जो पूरा प्रोग्राम है ये एम्ब्रेस करता है और पार्टिसिपेशन जो है बच्चों का जब होता है तो उनके पास फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंसेस होते हैं अपने कि जेन्युइन इंटरेस्ट जिनका है तो उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा ये फ़ायदेमंद चीज़ है। ठीक है, करना क्या है आपको, schools with high speed internet connectivity, क्योंकि जब बच्चे क्लास ले रहे होंगे या जो बच्चे इन सेशंस को ज्वाइन करेंगे तो उनको स्कूल में ही, स्कूल से ही ज्वाइन करना होगा। तो अगर आपके पास आपके स्कूल में एक हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्टिविटी है तो आप इस स्कूल के जो प्रिंसिपल्स हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं और इसको भरने की लास्ट डेट है आपकी फेब्रुअरी 29। बिल्कुल 29 फेब को भी आप भर सकते हैं और उससे पहले भर सकते हैं। 29 फेब को ये जो डेट है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। और इसके बाद आपको इस फॉर्म के अलावा सेशंस कब लेने हैं, जूम पर आपके जो सेशंस हैं वो कंडक्ट किए जाएंगे, कब लेने हैं, कौन सी डेट होगी, ये स्कूल्स को पर्सनली जिस भी आईडी से आप यहाँ पर रजिस्टर करेंगे उसी आईडी पर आपको सारी जानकारी दी जाएगी कि आपके बच्चों को कब लेना है, कौन से कौन से सेशंस हैं, कितने टाइम पे आपको दिया जाएगा। तो चलिए एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ कि इस फॉर्म में भी आपको क्या-क्या भरना है। तो इस फॉर्म पर मैंने इस तरीके से क्लिक किया और मेरे मोबाइल पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस मेरे सामने आ जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इंफॉर्मेशन ऑन पार्टिसिपेशन का ये पूरा गूगल फॉर्म है। अगर आप इसको करते हैं फिल तो मतलब ये मान लिया जाएगा कि आपने इस प्रोग्राम के लिए अपने बच्चों और टीचर्स को रजिस्टर किया है। आइए देख लेते हैं, स्विच अकाउंट पर आप जाकर अपने स्कूल की आईडी को यहाँ पर सर्च कर लीजिए और उसी से कीजिए और रिकॉर्ड करने के बाद नेम ऑफ स्कूल और एड्रेस आप अपना डालिए। डू यू, सेकंड क्वेश्चन हमारा आ जाता है, do you, do your school regularly participate in outreach activities conducted by various organisations. क्या आपका स्कूल ऑल दो मतलब हमेशा ही, ऑलवेज हमेशा ही, या कितने ऑफनली, कितने ऑफनली वो जो है, uh, कितने टाइम्स, कितनी बार लगभग क्या जो है रेशो होता है आपका आउटरीच एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करने का, बाहर जितनी भी कॉम्पिटिशन्स होते हैं तो उसमें आप अकॉर्डिंगली लगा सकते हैं। ऑल ऑफ द टाइम अगर आप ज़्यादा पार्टिसिपेशन करते हैं आपके स्कूल से, ओकेजनली कभी-कभी करते हैं, अ फ्यू टाइम करते हैं, this will be first time अगर आप कर रहे हैं सीबीएसई का कोई भी आउटरीच प्रोग्राम तो वो भी लिख सकते हैं। Kindly indicate number of students that took part in various activities conducted by CBSE student enrichment. CBSE student enrichment जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें आप एक अंदाज़ा, एक अंदाज़तन जो है अभी तक आपके कितने लगभग बच्चे हैं जो पार्टिसिपेट यूजुअली करते हैं, उनका आप नंबर लिख सकते हैं। 200 हैं, 300 हैं, 500 हैं, आपके स्कूल से कितने बच्चे हैं जो रेगुलर एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं CBSE student enrichment activities पर, ठीक है। सीबीएसई की जितनी भी स्टूडेंट एनरिचमेंट एक्टिविटी है उसके लिए आप मेरे चैनल पर भी जाकर इसकी पूरी एक प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं जिसमें कि सीबीएसई की सारी स्टूडेंट एनरिचमेंट एक्टिविटीज़ के बारे में मैं अपडेट आपको सबसे पहले देती हूँ, ठीक है। अब आ जाते हैं कि भाई उसकी जो लिंक है स्टूडेंट एनरिचमेंट एक्टिविटीज़ की प्लेलिस्ट की, वो मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों में अटैच कर दूंगी। आ जाते हैं एवरेज मंथली इनकम, आपके जो पेरेंट्स हैं, आपके स्कूल में जो पेरेंट्स हैं, जो स्टूडेंट्स के जो पेरेंट्स हैं, उनकी एवरेज मंथली इनकम लगभग कितनी है, तो वो आप इनमें से कोई भी एक क्लिक कर सकते हैं। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन आपके स्कूल का कौन सा है, हिंदी है, इंग्लिश है, बोथ है या फिर अदर है। Number of students in your school जो है, जो 15 से 17 साल के बीच में है वो कितने बच्चे हैं, उनका आपको एक नंबर यहाँ पर लिखना है। और number of teachers teaching science और हैविंग इंटरेस्ट इन एस्ट्रोनॉमी, ऐसे टीचर्स का आपको नंबर लिखना है यहाँ पर जो कि साइंस टीचिंग में इंटरेस्टेड हैं या फिर एस्ट्रोनॉमी में इंटरेस्टेड हैं, तो आप लिख सकते हैं 2 हैं, 3 हैं, 5 हैं, 10 हैं, ये आप अकॉर्डिंग टू टीचर्स लिख सकते हैं। स्पेशली जो साइंस के टीचर्स होते हैं उनका तो आप लिख ही सकते हैं। Why do you think your student should participate in CREST program? CREST program जो है वो इसी प्रोग्राम को नाम दिया गया है। तो क्रेस्ट प्रोग्राम को आपको ऐसा क्यों लगता है कि आपके बच्चों को इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए? तो देखिए इसमें आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइए कि मैम हमको इसमें क्या डालना है, तो आप लिख सकते हैं भाई it would develop, it would develop our child's, मतलब जो भी है साइंटिफिक ये जो है टेम्पर, या फिर आप बोल सकते हैं कि जो बच्चा जो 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 बच्चे साइंटिस्ट बनने में इंटरेस्टेड है, इस फील्ड में इंटरेस्टेड है, उनको एक बेसिक नॉलेज लगेगा। तो ऐसे 2-3 पॉइंट्स आप इसमें लिख सकते हैं, सिंगल लाइन में भी आप इसे लिख सकते हैं। Why do you think your school should be selected for this program? भाई फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस पे है, मतलब पहले आओ पहले पाओ वाला सीन है, तो रैंडमली वो लोग फर्स्ट जितने भी होंगे, जितने भी उन्होंने क्राइटेरिया डिसाइड किया होगा, या आप जितने भी नंबर इसमें लिखेंगे, ये बात बिल्कुल ध्यान रखिएगा, जो भी नंबर आप इसमें लिखते हैं, जो भी आप इस फॉर्म को भरते हैं, इसके अकॉर्डिंग डिसाइड किया जाएगा कि आपका स्कूल जो है वो इस प्रोग्राम में सिलेक्ट होगा या नहीं। अगर आप ज़्यादा ज़्यादा CBSE student enrichment activities में पार्टिसिपेट करते हैं तो ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका स्कूल जो है वो इस प्रोग्राम के लिए भी सिलेक्ट हो सके। Number of students in class ninth to twelfth studying physics, है ना, फिजिक्स कितने बच्चे जो है नाइन्थ टू ट्वेल्थ में जो है वो पढ़ रहे हैं, उनका नाम आप जो है इसमें नंबर डालिए। Number of students in class ninth and tenth studying, sorry ये माफ़ कीजिएगा, ये इलेवन ट्वेल्थ के लिए है, ये नाइन टेंथ स्टडिंग साइंस के लिए है। Number of teachers teaching physics और साइंस, इसमें आपको नंबर लिखना है। Your school is situated in, आपका स्कूल जो है वो कहाँ पर सिचुएट करता है, मेट्रोपॉलिटन में करता है, अर्बन एरिया में करता है, सेमी रूरल में करता है या फिर रूरल में करता है। तो इस तरीके से आप पूरा करके इसको कर दीजिए सबमिट। और उसके बाद आपने जिस भी ईमेल आईडी से इस पूरे फॉर्म को भरा होगा उसी ईमेल आईडी पर आपको मैसेज बहुत जल्द आ जाएगा, जैसे ही शुरू होगा कि आपको सिलेक्ट किया गया है या नहीं। अच्छा, एक महत्वपूर्ण बात और, अगर आपके स्कूल को सिलेक्ट कर लिया जाता है, अगर आपके स्कूल को सिलेक्ट कर लिया जाता है तो ही आपको मैसेज आने की संभावना है। अगर आपके पास कोई भी मैसेज नहीं आता है तो फिक्र मत कीजिए, that means your school has not been selected. Usually CBSE her exam के लिए, हर अभी तक जितनी भी स्टूडेंट एनरिचमेंट एक्टिविटीज़ होती है उसमें यही करती है, जो बच्चे सिलेक्ट होते हैं सिर्फ उन्हीं को मेल जाता है, जो बच्चे सिलेक्ट नहीं होते हैं उनको कोई भी मेल नहीं जाता है। तो उसमें भी आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो आज की वीडियो में इतना ही। होपफुली आपको मेरे आज का वीडियो पूरा अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा, और समझ में आया होगा तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप शेयर कीजिए सो that सभी को इस अपडेट के बारे में सबसे पहले पता चल सके और फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस वाले क्राइटेरिया में आप जो हैं वो फिट हो सकें। मैं चलती हूँ, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। राधे राधे जी।